दोस्तों, मैं हूं dr musharraf husain और आज हम एक उस उलझन और परेशानी को सॉल्व करने वाले हैं जो अक्सर लोगों के साथ होती है कि डॉक्टर ने बहुत सारे टेस्ट लिख दिए, अब उनका रिज़ल्ट क्या है, इसका मतलब क्या होता है। तो दोस्तों, मैंने ये कोशिश की है यहाँ पे कि मैं आपके साथ इन टेस्ट को कि कब कौन सा टेस्ट किया जाता है और किस बीमारी में कौन से टेस्ट की क्या रीडिंग आती है, कम होने से क्या होता है, ज़्यादा होने से क्या होता है, ये आप समझेंगे और मैं समझाने की कोशिश करूँगा। आज हम शुरुआत करेंगे cbc की, लेकिन cbc भी पूरा आज हम ख़त्म नहीं करेंगे। cbc का भी एक कंपोनेंट लेंगे क्योंकि अकेले cbc में hemoglobin होता है, आरबीसीज या रेड ब्लड सेल्स होते हैं, टोटल ल्यूकोसाइट्स या टीएलसी होता है, डीएलसी होता है, उसके भी फिर फर्दर टाइप्स होते हैं, एमसीवी होता है, एमसीएच होता है, एमसीएचसी होता है। और आज हम बात करेंगे hemoglobin को लेके। hemoglobin एक बहुत ही छोटा सा बड़ा रूटीन टेस्ट है। अक्सर लोग आ, कहते हैं मेरा hemoglobin कम हो गया, मेरा खून कम हो गया है, बट उसकी सिग्निफिकेंस क्या है? क्या डॉक्टर यूं ही उसको करा लेते हैं या उसका कोई बहुत बड़ा रोल होता है बीमारी को डायग्नोस करने में? दोस्तों, बहुत बड़ा रोल है। अकेले hemoglobin से बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों का पता लग जाता है। तो आइए हम बात करते हैं कि hemoglobin जो है वो किन बीमारियों में कम होता है और किन बीमारियों में बढ़ जाता है। जब hemoglobin कम होता है उस कंडीशन को anemia कहा जाता है और जब hemoglobin ज़्यादा होता है तो उस कंडीशन को Polycythemia कहा जाता है। तो हम पहले बात करेंगे anemia यानी कि खून की कमी या hemoglobin की कमी किन किन बीमारियों में होती है। जनरली hemoglobin कम हो जाता है या तो acute bleeding हो, हो गई हो या chronic bleeding हो किसी पेशेंट्स को। acute bleeding का मतलब होता है कि किसी को कोई चोट लगी, मान लो इंटरनल हेमरेज हो गया या कोई आर्टरी रप्चर हो गई या एक्सीडेंट हो गया, बहुत सारा खून बह गया, तो ये acute bleeding होती है। तो इसमें एकदम से बहुत ही जल्दी से hemoglobin के लेवल्स नीचे चले जाते हैं और इसलिए ब्लड ट्रांसफ्यूज़न करना पड़ता है। दूसरा होता है chronic bleeding. chronic bleeding होती है कि मरीज़ के किसी ऑर्गन से धीरे धीरे ब्लड ऊज हो रहा होता है, जैसे हेमोरॉइड्स के पेशेंट्स में होता है या फिशर के पेशेंट्स में होता है, या जिनको क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस होता है और उसमें गैस्ट्रिक अल्सर्स डेवलप हो जाते हैं, तो वहाँ से भी धीरे धीरे खून ऊज होने लगता है और समय बीतने के साथ साथ जो hemoglobin के लेवल्स है वो कम होते चले जाते हैं। दूसरी एक जो कंडीशन है और सबसे ज़्यादा इसी कंडीशन के मरीज़ मिलते हैं anemia के हिंदुस्तान में, वो होता है iron deficiency anemia. तो जिन लोगों को भोजन में आयरन की पूरी मात्रा नहीं मिलती है उनको आयरन की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से hemoglobin का प्रोडक्शन कम हो जाता है। तीसरा एक कारण होता है बी ट्वेल्व या फोलेट्स की डिफिशियंसी। तो अगर बी ट्वेल्व या फोलेट्स की कमी है तब भी hemoglobin कम बनता है शरीर के अंदर। तीसरा कारण होता है कि अगर bone marrow disorders हो, यानी कि बोन मैरो से ही जितने ब्लड के सेल्स हैं वो बनते हैं, तो अगर वही ठीक से काम नहीं कर रहा होगा तो फिर ब्लड सेल्स ही नहीं बनेंगी और hemoglobin का प्रोडक्शन भी कम होगा। एक कंडीशन और होती है जब जो आरबीसीज हैं या रेड ब्लड सेल्स हैं वो बहुत तेज़ी से टूटने लगती हैं, तो इस कंडीशन में hemoglobin भी नीचे चला जाता है। कुछ दवाइयों के कारण कुछ बीमारियों में आरबीसीज तेज़ी से टूटती हैं जिसकी वजह से hemoglobin काफ़ी नीचे चला जाता है और इस कंडीशन को हम हीमोलाइटिक anemia कहते हैं। इसके अलावा क्रोनिक किडनी डिजीज़ में भी hemoglobin कम हो जाता है या कुछ क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ेस होती हैं उनमें भी hemoglobin के लेवल्स कम हो जाते हैं। तो दोस्तों ये तो वो लिस्ट थी कि जिनमें hemoglobin का लेवल कम हो जाता है। तो फर्स्ट लेवल पे अगर हमें पता लग गया ये आठ बीमारियां हो सकती हैं hemoglobin की कमी से, फिर हम उनके स्पेसिफिक टेस्ट पे जाते हैं कि भी इसका कारण क्या हो सकता है, कि iron deficiency है, बी ट्वेल्व डिफिशिएंसी है, folate deficiency है, बोन मैरो का डिसऑर्डर्स है, किडनी डिजीज़ है, तो हमें बीमारी को डायग्नोस करने में आसानी हो जाती है। इसलिए टेस्ट करना ज़रूरी है। तो आगे से डॉक्टर्स पे इल्ज़ाम नहीं लगाना कि डॉक्टर्स बिना वजह बहुत सारे टेस्ट कराते हैं। दूसरी कंडीशन होती है दोस्तों Polycythemia. Polycythemia में hemoglobin का लेवल बढ़ जाता है। जैसे dehydration, यानी कि अगर किसी को उल्टी दस्त लग जाते हैं और पानी बहुत ज़्यादा शरीर से निकल जाए तो खून गाढ़ा हो जाता है, जिसकी वजह से hemoglobin की रीडिंग जो है वो ज़्यादा आने लगती है। उसके अलावा जो लंग्स की बहुत सारी डिजीज़ हैं जैसे अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, जो इस तरह की बीमारियां हैं उनमें hemoglobin के लेवल ज़्यादा आते हैं। और एक बहुत बड़ी बात, जो स्मोकर्स हैं, बीड़ी सिगरेट जो लोग पीते हैं, उनके अंदर भी hemoglobin की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है। कुछ किडनी के ट्यूमर्स या बॉडी के दूसरे ट्यूमर्स जो हैं उनमें भी hemoglobin के लेवल्स बढ़ जाते हैं। जो लोग हाई एल्टीट्यूड पर रहते हैं, यानी कि पहाड़ों पर रहने वाले लोगों का hemoglobin का लेवल प्लेन में रहने वाले लोगों से अक्सर ज़्यादा होता है। कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर्स भी होते हैं जिनमें hemoglobin के लेवल बढ़ जाते हैं। तो ये वो भी बीमारियां थीं या ये वो कारण थे जिनमें hemoglobin का लेवल बढ़ जाता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम उतना ही बात करेंगे। आगे हम बात करेंगे टीएलसी और डब्ल्यूबीसीज के बारे में कि उनका क्या रोल है, और ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं किसी बीमारी को डायग्नोस करने में। तो दोस्तों अगली वीडियो पार्ट टू ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.